सो हे गाइस सो 28 जून को जो आपको आपका रिजल्ट देखने को मिला था एसबीआई का फाइनल रिजल्ट एसबीआई मेंस का जो रिजल्ट देखने को मिला था, उसके बाद से बहुत सारे लोगों के मन में चल रहा है कि सर कब डीवीज की डेट आउट होंगी, कब हमें कॉल लेटर आएगा, कब हमारी ज्वाइनिंग होगी, क्योंकि वैसे ही एसबीआई का जो रिजल्ट है वो काफ़ी डिले हो चुका है, बट उसके बाद ये और डिले होने में है। तो यहाँ पर मैं बात करूँगा लास्ट बार क्या सिनेरियो रहा था। तो दोस्तों अगर मैं Last Year की बात करूँ तो 10 मार्च को, प्लीज़ जस्ट नो, इसको बड़े ध्यान से सुनना आप लोग, कि जो 10 मार्च है, 10 मार्च को आपका रिजल्ट देखने को मिला था, फाइनल रिजल्ट। 13 मार्च को जो है वो स्कोर कार्ड देखने को मिला था, और उसके बाद 24 तारीख से मेल्स आना शुरू हो गए थे। जो मेल्स हैं वो आना शुरू हो गए थे डीवी के लिए। मैं जो कॉल लेटर ज्वाइनिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि डीवीज की डेट आउट हो गई थी दोस्तों। तो 24 को आपका मेल आना शुरू हुआ था, 25 को, 26 को, इन तीनों दिन आपको मेल्स देखने को मिले थे। काफ़ी बच्चों ने 24 को रिसीव करे, कुछ बच्चों ने 26 को रिसीव करे, तो इस तरीके से ज्वाइनिंग मेल्स आपको देखने को मिल गई थी। और उसके बाद उससे कम से कम 20 से 22 दिन बाद जो डेट थी उससे 20 से 22 दिन बाद आपकी ज्वाइनिंग भी हो गई थी। 17 अप्रैल को दोस्तों आप सब लोगों की जो हमारा पिछला बैच है क्लर्क्स का, उन्होंने अपनी ज्वाइनिंग ले ली थी। तो अगर हम इस बार देखें तो 20 दिन वैसे ही हो गए हुए हैं, तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो वेटिंग में ही चल रहा है अभी भी ये सब, या हम कह सकते हैं ये ड्यू है, किसी भी दिन एक्सपेक्टेड है। और ये भी पता चला कि जो S B I P O की ट्रेनिंग चल रही है अभी, तो S B I P O की जो ट्रेनिंग है वो 23 तारीख तक है। अगर 23 तारीख तक S B I P O की ट्रेनिंग है तो एच आर डिपार्टमेंट वहाँ बिजी होगा, समझ में आता है ये चीज़। और 23 के बाद एनी डे जो हमारी डीवी है वो कंडक्ट कराई जा सकती हैं। चलो डीवी तो कंडक्ट हो जाएगी, लेकिन एटलीस्ट हमें 7 से 10 दिन का टाइम तो मिलेगा ही अपने डॉक्यूमेंट्स को रेडी कराने का। तो see you in the next video guys, I hope this video is helpful. See you in the next video.